Hello friends, welcome to Indian Study. Indian Study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए यूपी Police Constable और यूपी रेडियो ऑपरेटर के लिए हिंदी का मॉक टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मुझे पता है कि अभी आप लोग इंटरेस्ट नहीं ले रहे हो, उसकी वजह है कि वैकेंसी अभी आई नहीं, लेकिन आपको हर वीडियो में बता रहा हूँ कि जब वैकेंसी आएंगी तो आपको खुद पता नहीं चल पाएगा कि कितना समय जो है वो आपको तैयारी के लिए बचा हुआ है। तो इसलिए मेरी तो अभी से एडवाइस है आपकी, आप लोगों के लिए कि अगर आपकी तैयारी नहीं है तो अभी से लग जाओ, क्योंकि मैं दिन भर में एक ही प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करवा रहा हूँ अभी हिंदी का, ताकि आप अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर पाओ। बाकी यार आपकी इच्छा है, जैसा भी आपको ठीक लगे, क्योंकि मैं आप लोगों की बेहतरी के लिए बता सकता हूँ, करना आपको ही अपना बेहतर है ना। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने, खेल शुरू होने के एक घंटे पहले खिलाड़ी मैदान में जाकर कुछ कसरत कर लेते हैं। तो आपको बताना है कि इसके किस पार्ट में गलती है। खेल शुरू होने के एक घंटे पहले खिलाड़ी मैदान में जाकर कुछ कसरत, कसरत की जगह हो जाएगा आपका अभ्यास, क्या कुछ अभ्यास कर लेते हैं, समझ रहे? तो तीसरे पार्ट में गलती है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। जो मेहमान दिल्ली से आए थे उन सबको माँ ने चाय पिलाया। तो देखो आराम से पता चल गया होगा आपको कि इसके किस पार्ट में गलती है। जो मेहमान दिल्ली से आए थे उन सबको माँ ने चाय पिलाई, नॉट पिलाया, तो यहाँ पर भी तीसरे पार्ट में गलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मुहावरे के भावार्थ की दृष्टि से कौन सा विकल्प जो है वो सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट जल्दी से बताओ। बाल की खाल निकालना यानी कि बहुत परिश्रम करना पहले ही गलत हो जाएगा, क्योंकि बाल की खाल निकालने का मतलब क्या हो जाएगा, बहुत छानबीन करना, ना कि बहुत परिश्रम करना। तो पहले ही ऑप्शंस करेक्ट। स्वकीय शब्द का आपको विलोम शब्द बताना है कि स्वकीय शब्द का विलोम शब्द क्या होगा। तो स्वकीय शब्द का विलोम शब्द हो जाएगा आपका परकिया, चौथा ऑप्शंस करेक्ट। ठीक है, और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो हंड्रेड लाइक का टारगेट रखता हूं यार, तो प्लीज़ दोस्तों हंड्रेड लाइक जो है वो ज़रूर से कंप्लीट कर दीजिएगा। सर्वनाम के उचित रूप से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। फिल इन the blanks चाबी खो गई, तो आपको बताना है कि फिल इन the blanks के स्थान पर सूटेबल वर्ड क्या होगा। मैं जो है वो यहाँ पर आएगा, लेकिन मैं का ही परिवर्तित रूप आएगा, ये आपको हिंट के रूप में दे दिया। तो मेरी चाबी खो गई, तो बस तीसरा ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस वाक्य में अपादान कारक है? अपादान कारक का विभक्ति चिन्ह होता है से, और वो भी अलग होने के लिए। अब देखो कहाँ पर से विभक्ति चिन्ह का यूज हो रहा है और अलग होने के अर्थ में देखोगे तो पता चल जाएगा।
लड़का पेड़ से गिरा, देखो से आ रहा कारक चिन्ह और अलग होने के लिए और आ रहा, क्योंकि जब लड़का पेड़ से अलग होगा तभी तो गिरेगा, तो यहाँ पर अपादान कारक होगा, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। राजपुत्र में आपको बताना है कि कौन सा समास है, आराम से बता सकते हो, सिंपल सा क्वेश्चन है। राजपुत्र का आप समास विग्रह करो तो राजपुत्र का समास विग्रह हो जाएगा राजा का पुत्र हो जाएगा, और जहाँ कारक चिन्हों का बोध हो जाता है तो वहां पर आपका कौन सा समास होता है, तत्पुरुष समास। लेकिन काकी के नानी ने रारी रे, ये आपको संबंध कारक में देखने को मिलेगा, क्योंकि कारक चिन्ह कारा जो कि संबंध कारक में देखने को मिलेगा तो संबंध तत्पुरुष कारक हो जाएगा, चौथा ऑप्शन करेक्ट। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य जो है वो सही है, जो वाक्य सही है उसी का आपको चयन करना है क्वेश्चन नंबर थर्टीन में। देखो और फिर बताओ। मुझे घर जाने की जल्दी है, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है शुद्ध है, जो शुद्ध शब्द है उसी का चयन करना है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर, अनुग्रहित, दूसरा ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जनता द्वारा चलाया जाने वाला राज, वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा, उसको हम क्या बोलेंगे? जनता द्वारा चलाया जाने वाला राज उसको बोलेंगे जनतंत्र, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। दिगंबर का संधि विच्छेद क्या होगा, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जल्दी से बताओ। दिक प्लस अंबर, यहाँ पर आपकी कौन सी संधि होगी, व्यंजन संधि होगी। कौन सी संधि, व्यंजन संधि, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। किलकत कान घुटू रुवनी आवत मई में या मनी में कनक नंद के आंगन बिंब पकरीबे धावत। उपयोग पंक्ति में बात्सल रस का आलंबन है कौन, आलंबन आपको बताना है ये कौन सा आलंबन है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। तो सही आंसर हो जाएगा बालक श्री कृष्ण, चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। श्री कृष्ण यानी कि कान्हा, कान्हा जो जो है वो आलंबन है, ठीक है ना। तो बस चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। वसंत में नाचा बहुत मेरा मन मयूर, रेखांकित अंश में आपको बताना है कि अलंकार कौन सा है, क्वेश्चन नंबर एटीन। तो यहाँ पर रूपक अलंकार होगा, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। मन मयूर, ठीक है, मन शब्द जो है वो उपमेय हो जाएगा, मयूर शब्द उपमान। तो जहाँ पर एक रूपता स्थापित हो है ना, तो वहाँ रूपक अलंकार होता है। एक आंख से रोवे एक आंख से हंसे, इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन।
तो सही आंसर हो जाएगा आपका दिखावटी रोना, चौथा ऑप्शन करेक्ट। चा छा झा उदाहरण है किसके? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जल्दी से बताओ। तो ये स्पर्शी संघर्षी व्यंजन के उदाहरण है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। ठीक है, ठेठ हिंदी का ठाट के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट जल्दी से बताओ। तो सही आंसर हो जाएगा अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। मैला आंचल के लेखक कौन है? कई बार पूछा जा चुका है। फणीश्वर नाथ रेणु, पहला ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन करना है ट्वेंटी थ्री में। उसे अनुत्तीर्ण होने की आशंका है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। बड़े बड़े मोती से आंसू जयमाला पहनाते थे, उपयोग पंक्ति में निहित अलंकार का नाम चुनिए। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका उपमा अलंकार। ये से दिख रहा है, ये से, ये वाचक चिन्ह है जहां से आप उपमा अलंकार की पहचान करेंगे। शुद्ध वाक या शुद्ध शब्द आपको बताना है। सही आंसर हो जाएगा विरहिणी, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन है? देवकी नंदन खत्री, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। आधुनिक काव्य के छायावादी कवि नहीं है कौन? भारतेंदु हरिश्चंद्र, चौथा ऑप्शन करेक्ट। काली मिर्च शब्द में कौन सा समास है? काली मिर्च यानी काली है जो मिर्च, उसी को तो बोलेंगे काली मिर्च। और जब है जो की हिंदी आए कर्मधारय समास, और विशेषण और विशेष के योग से जो शब्द बनता वो भी कर्मधारय समास। काली मिर्च में मिर्च विशेष है और काली शब्द विशेषण है तो, तो भी कर्मधारय समास होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखो, गलती पहचानना है। यह एक पुरानी सामाजिक मान्यता और मानसिकता है कि नारी अपने पैरों पर खड़ी होकर स्वावलंबी बनने में अक्षम है। तो आपको बताना है कि इसके किस पार्ट में गलती है। सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर, जल्दी से बताओ। तो आपका सही आंसर हो जाएगा अपने पैरों पर खड़ी होकर स्वावलंबी बनने में अक्षम है, तीसरे पार्ट में गलती है। ठीक है, इसका सही वाक्य होगा यह एक पुरानी सामाजिक मान्यता और मानसिकता है, मा, मान्यता और आ, मानसिकता है कि नारी स्वावलंबी बनने में अक्षम है, अपने पैरों पर खड़ी होकर नहीं आएगा कि नारी स्वावलंबी बनने में अक्षम है, ये सारी चीज़ें नहीं आएंगी, इसलिए तीसरे पार्ट में गलती है। दुरुपसर्ग किस शब्द समूह में है, जल्दी से बताओ। थर्टी, देखो दुरावस्था में दुरुपसर्ग है और दुर्दशा में है, पहला ही ऑप्शन करेक्ट है। रे मन आज परीक्षा तेरी, सब अपना सौभाग्य मनावे, दरस परस नी श्रेय पावे, उदारक चाहे तो आवे, यही रहे तो आवे, किस रस का उदाहरण है? वियोग श्रृंगार रस, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन करेक्ट होगा, वियोग श्रृंगार रस का उदाहरण है। अधरों पर अली मडराते, केसों पर मुग्ध पपिया, मैं आपको बताना है कि कौन सा अलंकार है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। तो यहाँ भ्रांतिमान अलंकार है सर, दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अधरों पर अली मडराते, केसों पर मुग्ध पपिया, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मुमुक्षु का प्रयोग किस अर्थ में होता है? मुमुक्षु यानी कि मोक्ष का इच्छुक, उसी को तो बोलेंगे। तो बस चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म जो है वो सही नहीं है थर्टी फोर में? इष्ट का अनिष्ट ठीक है, नत का अवनत ठीक है, उत्कर्ष का निष्कर्ष गलत है, उत्कर्ष का अपकर्ष होता, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। अलंकार आपको पहचानना है कि कलहंस कलानिधि खंजन कंज कछु दिन केशव देखीजिए, मैं आपको बताना है कि कौन सा अलंकार है। देखो का का है ना, यहाँ खा और यहाँ पर भी फिर का आ गया, तो का वर्ण की आवृत्ति बार बार आ रही, और जब एक वर्ण की आवृत्ति बार बार आए तो वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। उर्मी और बिची पर्यायवाची हैं किसके? लहर के पर्यायवाची हैं, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। तत्सम शब्द कौन सा है वो आपको चुनना है थर्टी सेवन में। चतुष्पद तत्सम शब्द है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। लोकोक्ति में कौन सी संधि है? संधि विग्रह करोगे क्वेश्चंस का आंसर आपके सामने है। लोक प्लस उक्ति, लोक में का आ रहा तो छोटा आ, उक्ति में उ आ रहा तो आओ बनेगा, और आओ किस संधि में बनता? गुण संधि में बनता, तो बस गुण संधि हो जाएगी, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है सर, जल्दी से बताओ। सूचना एक स्त्रीलिंग शब्द है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। मिलावट में प्रत्यय बताना है, तो मिलावट में कौन सा प्रत्यय होगा, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट हैं। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। बाकी यार फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।